वेल्कम फ्रेंट्स अभ्यास ओनलाइन क्लास के इस नए वीडियो में मैं आप सभी का स्वागत करता हूँ दोस्तों CGTET 2020 का आयोजन व्योसाइक परिच्छमंडल की ओर से 22 मार्च 2020 को आयोजन होने वाला था लेकिन वो पूरी तरीके से इस्थगित हो गया है अब दोस्तों नया संभावित जो नया परिच्छती थी क्या क्या हो सकती है कौन कौन सी थी हो सकती है इसका वर्णन तो नहीं दिया है लेकिन हम लोग एनालिसिस करके देख सकते हैं कि इसकी परिच्छती थी कब कब हो सकती है तो चलिए बात के लेते हैं इसी के बारे में तो वीडियो पर बने रही है अन तक जरूर देखे वीडियो को ताकि आपको knowledge हो सके दोस्तों 13-3-2020 को पूरी तरीके से यह जो है इस थागाज जो किया गया है व्योसाई परिछा मंडल की ओर से उसका notification है जहाँ पास इसका reason जो बताया गया है वो novel coronavirus को बताया गया है जहाँ पास 36 सरकार की ओर से इस पर संक्रमन के रोक थाम के लिए और उसके नियंतरन के लिए दोस्तों जितने भी समस्त सिक्षन संस्थान है उसको बंद करने का निर्णा लिया गया है तो इसको चलते हुए भी य अनुसार व्यापन द्वारा घोशित कर दी जाएगी तो दोस्तों इसमें जो नया इसका जो time table हो सकता है वो होगा दोस्तों अब 31 तक तो क्या है पूरी तरीके से इसमें कोई भी परिच्छा नहीं आयोजित की जा सकती तो जितना भी परिच्छा आयोजित होगा दोस्तों वो होगा अप्रेल में अप्रेल में होगा दोस्तों तो अधिकतर जो एक्जाम होता है व्यापम की ओर से वो होता है संडे को तो संडे को होगा तो दोस्तों इसमें से अगर हम लोग अप्रेल की बात करें तो पांस तरीक को अपना जो है पहला संडे पढ़ रहा है अप्रेल क वो ये डिसाइट करें कि 5 तारीक को 12 तारीक को 19 तारीक को या 26 तारीक को तो दोस्तों इसमें संभवता ज्यादा है कि 5 तारीक को और 12 तारीक को वो अपना ये टीटी का परिच्छा ले ठीक है तो हमको कुछ समय और मिल गए है तैयारी करने के लिए अगर हमारी तैयारी दोस दोस्तों उस book को आप refer कीजिए और जो है playlist में old question paper है उस वहाँ पास भी आप उसको check out कर के old question से भी आप तयारी कीजिए ताकि आपको इस समय टीटी पास आपको होना बहुत ही जरूरी है ठीक है क्योंकि ये तयारी करने का सुनहरा मौका ये जो कोरोना वारस की ओर से हमको मिल है तो हमां तयारी अच्छे से करें समय का सदूपयोग करें ठीक है क्योंकि हमारी जो सिक्षन संस्थाएं है अगर हम लोग कहीं पढ़ाने भी जाते हैं अगर कोई private वाला होगा है ना कहीं पढ़ाने भी जाता हो तो क्या होगा उसको लिए भी दोस्तों छुट्टी मिल च दो सकते हो तो पहला जो रहेगा वो रहेगा आपको लोगों के लिए रहेगा अपको असानी से दिला सकते हे और दोम यह पेपर डिलाने के विल जिसमें से कोई भी तीथी को एक्जाम हो सकता है तो ये वीडियो कासा लगा दोस्तों और नए जानकरी के रूप में मैंने ये बताया कि इसमें मैं आपसे टेस्ट लेने वाला हूँ तो ये बहुत ही इंपोर्टेंट था यही चीज आपको बताने वाला था ठीक है तो मिलते हैं नए वीडियो में दोस्तों नए जानकरी के साथ नए क्लास के साथ तो मैरे चैनल के साथ जब जूड़े रहिए चैनल को अभी तक आपने सब्सक्राइब नहीं किया